तो शर्मा जी आइए आइए आइए, थोड़ा बैठ के जाइए, किधर जाए, जो जॉब भी देखो आप काम करते हो, ये करते हो, वो करते हो, आप थोड़ा बहुत बैठ के जाइए, मेरे दुकान पे आए हो बहुत दिन बाद आज आए हो, ऐसा बोलोगे आप आपके जो कस्टमर को, जो भी आपकी जो दुकान के सामने जो चल के जाएगी या फिर साइकिल पे या बाइक पे जो पे भी जाना चाहती है या जाएगी, तो आपको उसकी मन में पॉजिटिव थिंग्स लेना है। तो पॉजिटिव थिंग्स लेने के लिए क्या करना है, आपको इस तरह का जो कि शब्द यूज करना है। शर्मा जी आइए आइए, इधर बैठिए, और क्या यार आज तो संडे, आप घर जाओगे, घर जाके क्या करोगे आज, थोड़ा बहुत बैठ, जो बैठेगी ना, जो 10-15 मिनट बैठेगी या आधा घंटा के अंदर बैठेगी, तो उनमें से आप कम से कम 300-400 500 रुपया तो जोड़ा दोगे उनमें से। और जब आपकी दुकान में बैठेगी, अरे यार आज तो मेरे दुकान जो घर पे मेरे बीबी बोला था तो नहीं ये जिनस नहीं, मेरे बच्चे बोले थे तो ये जिनस ठीक है, ये जिनस नहीं, ऐसे करते करते 200-400 आपकी व्यापार भी हो जाएगी। तो आपको लोग की मन में पॉजिटिव थिंग्स लाने के लिए ये जरूर करें। जब ऑफलाइन बिजनेस करते हो, ऑफलाइन कोई आपकी शॉप है तो, दुकान है तो ये काम जरूरी। देखोगे आप, कोई कोई लोग बोलते थे अरे ये तो हो लोग तो बहुत ज्यादा पैसा लेते, फिर भी उसके पास लोग क्यों जाते, क्यों जाना पसंद करते उनके पास, मैं तो उनसे भी बहुत कम रेट से देती हूँ, बहुत अच्छा सामान भी रखती हूँ मैं, फिर मेरे दुकान के सामान क्यों नहीं भी जो लोग पसंद करते हैं, या क्यों मुझे पसंद नहीं करते, या क्यों मेरे दुकान को नहीं आते, ऐसा बहुत सारा सवाल लोग बोलते हैं। सवाल सवाल सवाल, सभी सवाल का जवाब लोग की मन में पॉजिटिव थिंग्स लाओ। तो पॉजिटिव थिंग्स जब तक नहीं आएगी लोग की मन में, तब तक आपकी एक भी सामान बिकते भी नहीं। तो बिकने के लिए आपको आसानी से बिकने के लिए आपका सभी सामान धड़क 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 बिकने के लिए आपको ऐसा करना है, आइए आइए, क्या तो किसको, जो कि आपकी रिश्तेदार नहीं भी हो, आपको आप उसको पहचानते हो, आए नहीं शर्मा जी आइए आइए उधर बैठिए, तो ऐसा बोलने से बोलोगे अरे ये तो मेरे जैसा रिश्तेदार जैसा मेरे को पूरे उसकी फैमिली की हिस्सा जैसा मेरे को मानती है, तो थोड़ा बहुत तो पॉजिटिव आ जाएगी उनमें से। जब कुछ देर आपकी दुकान में बैठेगी तो और भी ज्यादा उसको मोटिवेट, अरे जो लालू चाय लेके आओ यार, सर को दे दो एक चाय, सर बिस्कुट का जो बिस्कुट पर खाओगी चाय पर, फिर और क्या, चलिए टिफिन पर मैं बहुत दिन बाद ऐसा भी करना है, समझ गए। मेरे चाय 5 रुपया का 10 रुपया का चाय कौन खिलाएगा, वो साला आ जाएगी। फिर और को जो ये मेरे दुकान में सामान लेगी नहीं लेगी। पहले इन्वेस्ट करो फिर रिजल्ट मिलेगी, समझ गई। तो आप जिस कस्टमर को 5 रुपया 10 रुपया दे के चाय खिलाओगी, बाद में वो 50 रुपया आपको दोगी। कैसे? आपकी दुकान के सामान को देखेगी, नहीं मेरे को बीबी का पसंद है, मेरे बच्चे का पसंद है, मैं मेरे बच्चे के लिए ये लेके जाऊंगा, मेरे बीबी के लिए ये लेके जाऊंगा, नहीं मेरे दादी मम्मी के लिए ये लेके जाऊंगा। ऐसे बहुत सारा सवाल उनकी मन में आएगी जब आपकी दुकान में थोड़ा टाइम के लिए बैठेगी। तो आपको 10 रुपया खर्च करने से कहीं नुकसान नहीं हो जाएगा। उनमें से आप 100 रुपया या 1000 रुपया आसानी से कमा सकते हो। आज नहीं हो सकती है आज चाय पी के वो चला गया, फिर और किस दिन जब आएगी तो बोलेगी नहीं मैं लेऊंगा तो उस दुकान से ही सामान लूंगा। एक पॉजिटिव थिंग्स आ गया ना। तो ऐसा ऐसा आप कस्टमर को करोगी, ऐसे ऐसे व्यवहार दोगी उसको, व्यवहार से बढ़ेगी संस्कार, संस्कार से बढ़ेगी आपकी व्यापार। तो आपका संस्कार बढ़ाइए, फिर आपकी व्यापार को भी बढ़ाइए। संस्कार बढ़ेगी तो व्यापार भी बढ़ेगी, व्यापार बढ़ेगी तो आपके पास पैसा ही पैसा।